दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि एक इंसान सिर्फ ध्यान लगाकर हवा में उड़ सकता है और अपने ध्यान के शक्ति का इस्तेमाल करके दुनिया भर के लोगों की मदद कर सकता है? तो दोस्तों, इस छोटी सी वीडियो को एंड तक जरूर देखना, क्योंकि रियल लाइफ पर बेस्ड ये जादुई स्टोरी आपके लिए लाइफ चेंजिंग साबित हो सकती है। कहानी शुरू होती है जहां हमें हेनरी की कहानी लिखने वाले लेखक रोनाल्ड डाल हमें बताते हैं कि हेनरी ब्रिटिश के माने जाने बहुत ही धनी परिवार का इकतालीस साल का नारियल के पेड़ की तरह लंबा और खुद को किसी राजकुमार से कम न समझने वाला एक इंसान था। उसके दिमाग में दिन रात पैसा पैसा ही चलता रहता था। पैसे से पैसा कैसे कमाए, ये एकमात्र उसके जीवन का उद्देश्य था, जिसके चलते उसने अभी तक शादी भी नहीं की थी, क्योंकि उसे अपने पैसे किसी और पर खर्च करना अच्छा नहीं लगता था। इसी वजह से वो अपने घर वालों से भी थोड़ा कटा कटा रहता था। अब हमें हेनरी खुद अपनी कहानी बताते हुए दिखाई देते हैं। एक दिन हेनरी अपनी लाइफ से बोर होकर अपने गांव चला जाता है, जहां वो अपने पिता के बिजनेस पार्टनर विलियम के घर में रुका था, जो कि एक बहुत ही आलीशान और बड़ा घर था। विलियम के पिता को बुक पढ़ना बहुत अच्छा लगता था और उनका एक बहुत बड़ा लाइब्रेरी भी हुआ करता था। हेनरी गांव में कहीं बाहर घूमने नहीं जा पा रहा था क्योंकि वहां जोर की बारिश हो रही थी, इसीलिए हेनरी घर में ही घूमने लगता है। तभी उसकी नजर उस लाइब्रेरी पर पड़ती है। हेनरी को पढ़ने का कोई खास शौक नहीं होता, फिर भी वो टाइम पास करने के लिए वहाँ की किताबों को देखने लगता है। उसकी नजर एक पतली सी किताब पर पड़ती है जो कि बहुत सारी मोटी किताबों के बीच में थी, जिसे 1935 में एक इंडियन डॉक्टर सीसी चटर्जी ने लिखा था। ये सच्ची घटना पर आधारित कहानी थी। डॉक्टर चटर्जी बताते हैं कि ये कहानी इमाद खान नाम के एक गंजे लंबे इंसान की है, जो कि डॉक्टर चटर्जी के पास उनके क्लिनिक कोलकाता में आता है और डॉक्टर के सामने दावा करता है कि मैं अपने आंखों को बंद करके भी सब कुछ देख सकता हूँ। बाकी सब डॉक्टर उसे पागल कहते हैं, लेकिन चटर्जी उसमें इंटरेस्टेड होते हैं, इसीलिए वो उसका टेस्ट लेने का डिसाइड करते हैं। डॉक्टर चटर्जी उसकी आंखें अपने हाथों से बंद करते हैं और एक दूसरा डॉक्टर अलग-अलग उंगलियों में नंबर दिखाता है, जिसे इमाद बड़ी आसानी से सही-सही बता देता है। सारे डॉक्टर चौंक जाते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है। इमाद कहता है कि मैं एक जादूगर हूँ और मैं जिस भी शहर में अपना जादू दिखाने जाता हूँ, मैं उस शहर के सबसे बड़े अस्पताल में जाकर डॉक्टर से अपने आंखों पर पट्टी बनवा देता हूँ, ताकि वहाँ के लोग मुझ पर विश्वास कर सके और तब जाकर मैं अपनी कला दिखाता हूँ और यही मेरी कमाई का जरिया है। डॉक्टर चटर्जी अपना विश्वास और पक्का करने के लिए इमाद की आंखों में एक दवा डालते हैं, जिससे कि उसकी आंखें कुछ देर के लिए काम करना बंद कर देती है। फिर डॉक्टर उसकी आंखों पर एक मोटा प्लास्टर कवर चढ़ा देते हैं, लेकिन ये दृश्य तो और भी चौंकाने वाला था। इमाद अभी भी बिना किसी चीज से लड़े दंदनाते हुए आगे बढ़ता जा रहा था और तो और वो अस्पताल के बाहर रखी एक साइकिल को चलाकर भी दिखाता है। ये सब देखने के बाद डॉक्टर चटर्जी दिन भर सोचते रहते हैं और जब वो अपने घर जाते हैं तो टीवी पर इमाद का शो देखते हैं, जहां पर वो एक डब्बे को अपने चेहरे पर पहनकर जादू दिखा रहा था। अगले दिन डॉक्टर चटर्जी इमाद से मिलने जाते हैं और कहते हैं कि मैं एक डॉक्टर हूँ, न कि लेखक, लेकिन मैं आपकी कहानी लिखना चाहता हूँ। अगर आप इससे सहमत हैं तो आप मुझे बताएं कि आप ये सब कैसे कर पाते हैं। इमाद अपनी कहानी को बताना शुरू करता है। वो कहता है कि मैं 1873 में कश्मीर में पैदा हुआ था। जब मैं 13 साल का था तो एक जादूगर ने मेरे गांव में आकर जादू दिखाया था, जिससे मैं बहुत ही खुश हुआ था। मैं उसे अपना हीरो मान बैठा था। मैं उसी की तरह बनने के लिए अपने घर से कुछ पैसे का जुगाड़ करके भाग गया और शहर जाकर मैंने थिएटर ज्वाइन कर लिया और इसी तरह करते करते मैं 17 साल का हो गया। तभी एक रेस्टोरेंट में बैठे बैठे मुझे एक ऐसे इंसान के बारे में पता चला जो कि ध्यान लगाकर धरती से 18 इंच ऊपर उठ सकता है। ये सुनकर मुझे उनसे मिलने की इच्छा हुई। मुझे उनके ठीक ठाक ठिकाने के बारे में तो नहीं पता था, लेकिन मुझे उनके शहर के बारे में पता था। मैं उस शहर चला गया और उन साधु को 6 महीने तक लगातार ढूंढता रहा, लेकिन मुझे कुछ भी पता नहीं चला। फिर एक दिन कहीं से मुझे उनके इलाके के बारे में पता चला, जिसके बाद मैं उनसे मिलने के लिए निकल पड़ा। मैं उस साधु के पास जाने के लिए एक टांगे वाले से मोल भाव कर रहा था। तभी एक इंसान मेरे पास आया और उसने कहा कि भाई तुम जहां जा रहे हो मुझे भी वहीं जाना है, क्या मैं तुम्हारे साथ चल सकता हूँ? बदले में टांगे के आधे पैसे मैं दे दूंगा। ये तो मेरे लिए और भी अच्छी बात थी। मैं उसके साथ उस साधु से मिलने के लिए चल पड़ा। बातों बातों में मुझे पता चला कि मैं जिस इंसान के साथ टांगा शेयर कर रहा था वो उस साधु का शिष्य है। ये तो मेरे लिए सोने पर सुहागा जैसी बात हो गई कि मैं अब उस साधु से सीधे सीधे मिल सकता था। मैंने उस शिष्य से कहा कि क्या तुम मुझे उनसे मिलवा सकते हो, जिस पर उसने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि जब हमारे गुरु ध्यान लगाते हैं तब वो किसी से नहीं मिलते और उनसे मिलना कोई आसान बात नहीं है। जिस पर मैं चुप हो गया और इधर उधर की बातें करने लगा। कुछ देर आगे जाने के बाद वो शिष्य एक जगह उतरकर मुझसे कहता है कि मैं अब चलता हूँ। आगे इमाद बताते हैं कि मैं दूसरी तरफ जाने का दिखावा करके उस शिष्य के पीछे लग गया और छुपते छुपते गुरु के ठिकाने पर पहुंच गया, जहां गुरु ध्यान योग लगाकर बैठे हुए थे और इमाद अपनी आंखों से उस गुरु को हवा में ऊपर उड़ते हुए देखने लगता है, वो भी 5 मिनट तक, जिससे कि उसका मुंह खुला का खुला रह जाता है। फिर जब वो गुरु अपना ध्यान खोलते हैं तो वो इमाद को अपने सामने देखकर गुस्सा हो जाते हैं और उस पर पत्थर चला देते हैं, जिससे कि उसके पैर से खून निकलने लगता है। इमाद बताता है कि साधु ने जब मेरा खून देखा तो उनको बड़ा अफसोस हुआ और अपनी गलती को सुधारने के लिए उन्होंने मुझे एक ज्ञान दिया और कहा कि तुम ध्यान योग करो, जिससे तुम्हें बहुत सी शक्तियाँ मिल सकती है। तुम अपने किसी पसंदीदा चित्र का ध्यान साढ़े तीन मिनट तक लगाना और जिस दिन तुम उस चित्र को बिना देखे ही अपने ध्यान योग से उस चित्र को पूरी तरह बना लोगे, उस दिन तुम जो चाहो वो देख सकोगे। इमाद उस दाढ़ी वाले साधु से पूछता है कि ऐसा मुझे कितने दिनों तक करना होगा, जिस पर साधु बोलते हैं कि हाँ बीस साल, किसी किसी को तीस साल भी लग सकते हैं तो किसी को दस साल, और अगर कोई महान हो तो एक या दो साल में भी इस ज्ञान को सीख सकता है। इसके बाद वो साधु इमाद को वहाँ से जाने को कहते हैं। आगे इमाद बताता है कि मैं अपने बड़े भाई से बहुत प्यार करता था, जो छोटी उम्र में ही हमें छोड़कर जा चुके थे, जिसके बाद मैं उनकी फोटो का ध्यान लगाने लगा। ध्यान लगाने में मैं मोमबत्ती के लो का भी सहारा लिया करता था, जो मुझे बहुत मददगार साबित हुई। साधु की तरह मैं भी एक दिन हवा में उड़ पाऊंगा, इस उम्मीद के साथ मैंने भी लगातार पूरी मेहनत से ध्यान लगाना शुरू कर दिया। एक साल बीते और मैं एक मिनट तक ही ध्यान लगा पा रहा था। छह सालों में दो मिनट, अंत में सत्रह साल की कड़ी मेहनत के बाद मैं साढ़े तीन मिनट तक ध्यान लगाने में सफल रहा, जिसका फायदा ये हुआ कि मैं आंखें बंद करके भी चीजों को देख सकता था, ताश के पत्तों को उल्टा करके उसके सारे नंबर को भी बता सकता था। इस तरह धीरे धीरे मैं एक बड़ा जादूगर बन गया और पैसे कमाने का ये मेरा साधन हो गया। ये सब सुनकर डॉक्टर चटर्जी इमाद से कहते हैं कि रात काफी हो गई है, मैं आपका शो देखने कल फिर आऊंगा। क्योंकि ये सब सुनकर डॉक्टर चटर्जी की तो तोते उड़ गए थे, उसे कुछ समझ नहीं आता कि भला योग से ये सब कैसे संभव है। इसी सोच में डॉक्टर चटर्जी सारी रात जागे रहते हैं और एक डायरी में इमाद की सारी कहानी को लिख लेते हैं। अगले दिन डॉक्टर चटर्जी शो देखने जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि इमाद खान कल रात मर चुका है, जो कि एक बहुत ही बुरी और चौंका देने वाली खबर थी। यहाँ पर इमाद की स्टोरी खत्म हो जाती है। हेनरी उस बुक को पढ़कर बहुत खुश होता है और सोचता है कि मैं भी ऐसा ही करूंगा और खूब पैसे कमाऊंगा, क्योंकि हेनरी के जीवन का एकमात्र लक्ष्य पैसा कमाना ही होता है। हेनरी ध्यान लगाने के लिए खुद की फोटो को चुनता है, क्योंकि वो खुद को आपसे भी ज्यादा सुंदर और खुद से सबसे ज्यादा प्यार करता था। हेनरी छह महीने में तीन मिनट और एक साल में साढ़े पाँच मिनट तक ध्यान लगाने लगा। हेनरी ही शायद वो अनोखा इंसान था जिसके बारे में उस साधु ने बताया था, तभी तो हेनरी इतनी जल्दी ध्यान लगाने में सफल रहा था। हेनरी तीन साल तीन महीने लगातार ध्यान लगाने के बाद एक कसीनो में जाता है ताकि वो अपनी शक्ति का इस्तेमाल करके वहाँ पत्तों को देखकर पैसे कमा सके। कसीनो में जाने के बाद उसने एक दिन में साढ़े तीन करोड़ रुपए कमाए और ये सिलसिला ऐसा ही चलता रहता है। एक दिन हेनरी को उसकी तबीयत कुछ खराब लगती है, इसीलिए वो अपने शरीर के अंदर देखता है, जहां वो अपने शरीर के एक नस में गांठ पाता है। अब हेनरी के पास ज्यादा दिन नहीं था। हेनरी को अब ये सारे पैसे बेकार लगने लगते हैं, जिसके बाद दुखी हेनरी अपने घर के ऊपर से सारे पैसे उड़ा देता है, जिसे बटोरने के लिए वहाँ भीड़ इकट्ठा हो जाती है। भीड़ को देखने के बाद वहाँ पर पुलिस आती है तो उन्हें पता चलता है कि हेनरी ने पैसे फेंके हैं, इसीलिए वो हेनरी से पूछताछ करने के लिए जाते हैं और कहते हैं कि अगर तुम्हारे पास इतने ही पैसे हैं तो तुम इन पैसों को किसी अनाथालय या किसी हॉस्पिटल में दान कर दो, जिससे उन लोगों का भला हो जाएगा जिनके पास पैसे नहीं है। हेनरी को ये आइडिया बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए अब वो अनाथालय और अस्पताल में दान करने के लिए कसीनो से पैसे जीतने की तरकीबें लगाने लगता है, जिसमें उसकी मदद विल्स्टन करता है, जो हेनरी का सीईओ था। वो हेनरी के कमाए पैसों के लेन देन का हिसाब रखता है और इस तरह हेनरी भेष बदलकर दुनिया भर के हर कसीनो से पैसे जीतता है और कई चैरिटी इंस्टीट्यूट, हॉस्पिटल, ऑर्फनेज खोलता है और जमकर करोड़ों रुपए दान करता है। तिरसठ साल की उम्र में हेनरी की मौत हो जाती है। फिर एक दिन विल्स्टन फेमस राइटर रोनाल्ड को बुलाता है और उनसे कहता है कि आपको एक कहानी लिखनी है जो बिल्कुल सच्ची है, एक सच्चे इंसान की है, क्योंकि हेनरी ने विल्स्टन से कहा था कि मैं दुनिया को योग की ताकत अपनी कहानी के जरिए बताना चाहता हूँ। हेनरी की इच्छा पूरी करने के लिए विल्स्टन ने रोनाल्ड को पूरी कहानी बताई, जिसमें उनकी मदद हेनरी के मेकअप आर्टिस्ट मार्क भी कर रहा था। मार्क हेनरी की भेष बदलने में उसकी मदद किया करता था। जब रोनाल्ड ने हेनरी का असली नाम पूछा तो उन्होंने कहा हेनरी ने अपना असली नाम बताने से मना किया है, वो सिर्फ इस दुनिया को योग की ताकत से रूबरू कराना चाहता है। तो दोस्तों, इसी के साथ हमारी आज की कहानी यहीं पर खत्म होती है। ये स्टोरी आपको कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताना। वैसे दोस्तों, कुछ दिनों पहले ही मैंने एक ऐसे ही मूवी के स्टोरी को एक्सप्लेन किया था, अगर आप लोगों ने उसे नहीं देखा तो वॉच नेक्स्ट पर क्लिक करके उसे जरूर से देख लेना। सो वेल गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। Thanks to good bye.